Hello friends, welcome to PriyaInTheKitchen. Video start करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना, जिससे कि मेरी वीडियो की न्यू अपडेट सबसे पहले आपको मिले।
आज ना मैं आप लोगों के साथ Masala की Recipe लेकर आई हूँ। एक वीडियो में मैं आप लोगों के साथ राजमा की सब्जी की Recipe शेयर की थी, उसमें मैंने ये Masala यूज़ किया था। तो कुछ लोगों ने मुझे बोला कि आप वो Masala की Recipe भी मेरे साथ शेयर करो, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए ना आज मैं आप लोगों के साथ मसाले की Recipe लेकर आई हूँ। और इस मसाले की खास बात क्या है पता है, जब आप, अ, gravy वाली सब्जी या semi gravy वाली sabji बनाते हो ना, तो आप सिर्फ हल्दी और नमक ऐड करो और टमाटर ऐड करो, बाकी ये वन टेबल स्पून ये पेस्ट डालो, आपका सब्जी बिल्कुल रेडी रहेगा और लाजवाब और tasty भी लगेगा। आप देख सकते हो ये बिल्कुल पेस्ट के फॉर्म में है। और सबसे अच्छी बात इसकी एक और बात क्या है पता है, आप इसे ना ten to fifteen days freeze में स्टोर करोगे और ये खराब भी नहीं होगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ना मैं धनिया सीड्स ली हूँ, जिसे Coriander seeds बोलते हैं, और यहाँ पे फिर kali mirch है और जिसे Black pepper बोलते हैं, और फिर dhaniya Cumin seeds, और फिर Hari mirch और lehsun। Lehsun को क्या करना है ना, इसकी कलियों को अलग-अलग कर लेते हैं और फिर इसे ना छील लेंगे। छीलने का एक और आसान सा प्रोसेस पता है क्या है कि आप गर्म पानी लो और उसमें सारी कलियों को एक साथ रख दो। यहाँ मिर्ची के डंठल को मैंने तोड़कर वॉश कर लिया था। अब वन बाय वन ना जो इसकी कलियां हैं आप उसको अलग कर दो और अलग करने के बाद इसके छिलके को हटा दो। इसके दो तीन प्रोसेस है छिलके हटाने के, जिसमें से एक प्रोसेस मैं बता रही हूँ। आप गर्म पानी लो और उसमें कलियों को थोड़ी देर के लिए छोड़ दो। आप देखना बहुत इजीली इसके जो छिलके हैं वो रिमूव हो जाएगा। और अगर आपकी लहसुन की कलियां बड़ी-बड़ी हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे मैं लहसुन की कलियां जो है वो बहुत बड़ी-बड़ी ली हूँ, तो इसलिए मैं आज चाकू के हेल्प से मैं इसे इसके छिलके को रिमूव करूंगी। तो आपको जैसा इजी लगे आप वैसा कर सकते हो, या फिर आपको एक और तरीका मैं बताती हूँ लहसुन छीलने का। आप कोई तवा लो या कोई भी कढ़ाई लो और उसमें हल्का सा रोस्ट कर लो लहसुन को, उससे भी बहुत अच्छे से छिलके हट जाती है। मैं चाकू की हेल्प से हटा रही हूँ। तो इस तरीके से ना मैंने सारे जो लहसुन की कलियां थी उसके छिलके को हटा लिया है। अब आगे प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। मैं एक फ्राइंग पैन ले रही हूँ, आप तवा कढ़ाई कुछ भी ले सकते हो, और इसमें ना सारे Masala को रोस्ट करना है। तो सबसे पहले मैं धनिया सीड डालूंगी। ये थोड़ा सा हल्का टाइम लगता है ज़्यादा, इसलिए मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ। और इसे जब एक अच्छी सी खुशबू आने लगे ना, तो उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी jeera। तो मुझे मसालों से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है, तो अब देर ना करते हुए मैं इसमें jeera ऐड करूँगी। इसके टेम्परेचर को जो है ना वो आप नॉर्मल रखो, इससे क्या होगा ना Masala जलेगा नहीं। और अगर आप गरम Masala डेली बेसिस पे खाते हो, डेली यूज़ में खाते हो आप, तो आप यहाँ पे खड़ी गरम मसाले भी ऐड कर सकते हो, वो भी रोस्ट कर लो साथ में। और अगर आप रेड चिली भी यूज़ करते हो डेली sabji में, तो आप यहाँ पे रेड चिली भी यूज़ कर सकते हो। मैं रेड चिली नहीं खाती और गरम Masala भी मैं डेली यूज़ के बेसिस पे नहीं खाती हूँ, तो इसलिए मैं ये दोनों यहाँ पर नहीं आ-, नहीं ऐड कर रही हूँ, आप इसे ऐड कर सकते हो। तो अब जीरे से भी अच्छी खुशबू आने लगी थी, तो फिर मैं kali mirch भी ऐड कर दी। तो इस तरीके से ना इसे बढ़िया सा रोस्ट करना है।
और आप रेड चिली खाते हो तो आप थोड़ी सी क्वांटिटी में रेड चिली लो और थोड़ी सी Green chilli लो। ये मसाला बहुत अच्छा बनकर आएगा, बहुत tasty लगेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो आप देख सकते हो इस तरीके से जो मसाला है वो सब भून चुका है, बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है इससे। तो अब इसे ना एक जार लेना है, मिक्सर जार, और उसमें ट्रांसफ़र करना है। तो सारे मसालों को मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और इसके बाद जो Green chilli थी ना, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और डंठल को भी हटा दिया था, वो ऐड करना है। और लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने छिलके को रिमूव कर दिया था। तो इस तरीके से मिलाकर ना इसे फाइन पेस्ट बनाना है और इसमें थोड़ा थोड़ा सा वाटर ऐड करें। एक साथ आप वाटर ऐड करोगे ना तो ये पेस्ट जो है वो गीला हो जाएगा और आपको स्टोर करने में प्रॉब्लम होगी। तो चलिए इसे ग्राइंड करते हैं। आप याद रखना कि जब ये सब्जी बनाते हो ना तो आपको अदर किसी भी मसाले की यूज़ नहीं करनी पड़ेगी। आप सिर्फ इसमें हल्दी पाउडर डालो, टमाटर डालो और नमक डालो। अगर आप अदरक भी खाते हो ना तो इस जगह पे आप इसमें अदरक भी ऐड कर सकते हो। मैं भी रेगुलर बेसिस पे अदरक भी मैं नहीं खाती, वो भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है, इसलिए किसी स्पेशल सब्जी में ही मैं अदरक यूज़ करती हूँ। तो इस तरीके से आप इसको फाइन पेस्ट बना लो, बहुत अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लो। आप देख सकते हो ये जो पेस्ट है वो बिल्कुल रेडी है। तो आप देख सकते हो ये पेस्ट कितना अच्छा लग रहा है ना। आपकी झंझट भी खत्म, टेन टू फिफ्टीन डेज के लिए आप इजीली सब्जी बना सकते हो। आप देख सकते हो बिल्कुल फाइन पेस्ट हो गया है। तो चलो मैं आपको इसे एक बॉल में ट्रांसफर कर लेती हूँ। आप बनाकर एक बार देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत आराम भी लगेगा कि रोज रोज मसाला ना पीसना पड़े। तो आप देख सकते हो ये कितना फाइन पेस्ट है। मैं रेगुलर बेसिस पे जब gravy वाली सब्जी या semi gravy वाली सब्जी बनाती हूँ ना तो मैं इसका यूज़ करती हूँ। अगर आप तीन से चार लोगों के लिए मसाला बना रहे हो ना तो वन टेबल स्पून इनफ है। बट अगर आपका जो मिर्ची लिया है आपने, जो Green chilli लिया है वो ज़्यादा तीखा है ना, तो आप क्वांटिटी को कम कर सकते हो। और एक चीज़ हमेशा याद रखना कि अगर आप तीखा कम खाते हो ना तो आप थोड़ा सा मसाला का यूज़ कम करो, और अगर आपको Tikhi सब्जी पसंद है तो आप मसाले की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। आप एक बार यूज़ करना तो आपको खुद आइडिया मिलेगा कि आपको कितनी चम्मच की मसाले की नीड है। तो आप देख सकते हो मसाला बिल्कुल रेडी है। आप इसे मेहंदी मत समझ लेना और फ्रीज में भी अच्छे से रखना कि जिससे कि कोई अपने बालों में ना लगा ले। ये मसाला है, सब्जी की मसाले है ये। तो चलो मैं इसे आपको एयर टाइट कंटेनर में भी रख कर दिखाती हूँ। और ये आप देख सकते हो एयर टाइट जो मेरा बॉक्स है उसमें मैं मसाले को ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और उसके बाद ना इसके ढक्कन को, जो इसका जो ढक्कन है उसे मैं अच्छे से लॉक करूँगी और फ्रीज में रखूँगी। और जब भी ये यूज़ हो मैं इसे निकाल कर एक चम्मच जो है वन टेबल स्पून मसाला सब्जी में ऐड करूँगी, जिस टाइम पे आप नमक, हल्दी और टमाटर फ्राई करते हो ना उस टाइम पे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है ना तो आप मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो और हाँ सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे कि मेरी अपकमिंग वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगी। और जब आप ये मसाला ट्राई करोगे बना करना और इसकी सब्जी बनाओगे तो मेरे साथ उसके एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना कि आपको ये मसाला कैसा लगा। बहुत tasty इसकी सब्जी बनती है। Okay, thank you.